नमस्कार साथियों, आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ और बधाइयाँ। शुभकामनाएँ आगामी साक्षात्कार प्रतियोगी परीक्षा में शामिल होने के लिए और बधाइयाँ जो आपने लिखित परीक्षा में सफलता प्राप्त की है उसके लिए। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित सहायक आचार्य साक्षात्कार परीक्षा 2022 के लिए आप सभी लोग तैयारी करने में जुट गए होंगे। देखिए साथियों, कुछ आधारभूत चीज़ें होती हैं, कुछ आधारभूत नियम होते हैं, हर किसी कार्य को करने के कुछ स्मार्ट तरीके होते हैं। साक्षात्कार भी एक ऐसी प्रक्रिया है और interview process के अंतर्गत नॉलेज की अपेक्षा प्रेजेंटेशन पर विशेष ध्यान दिया जाता है। यह साक्षात्कार सामान्य सिविल प्रतियोगी परीक्षाओं से थोड़ा सा अलग होता है। इसका मतलब है कि एजेंसी सेम है, राजस्थान लोक सेवा आयोग अभिकरण सेम है, परंतु इस साक्षात्कार के कुछ मायने अलग होते हैं। इस साक्षात्कार के माध्यम से आयोग को एक अच्छे शिक्षक का चयन करना है और प्रतियोगी परीक्षा, लिखित परीक्षा के अंतर्गत जो ज्ञान की परीक्षा है, जो समझ की परीक्षा है और जो मेमोरी की परीक्षा है वह संपन्न हो चुकी है। अब इस साक्षात्कार में आपको मैं छोटे से व्याख्यान में केवल 10 मिनट का समय आपके लिए है, ज़्यादा समय नहीं लूँगा आपका। इस 10 मिनट में मैं आपको तीन बेसिक चीज़ें बताऊंगा। उन तीन स्टेप्स को अगर आप फॉलो करते हो तो आप इस साक्षात्कार प्रतियोगी परीक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हो। तो साक्षात्कार में सफलता कैसे प्राप्त करें, देखिए पहली तीन आधारभूत चीजें मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। पहला है सामान्य परिचय, एकेडमिक बैकग्राउंड। परिचय का मतलब यहां पर अकादमिक परिचय से है। अकादमिक परिचय एकेडमिक बैकग्राउंड की बात कर रहा है। सामान्य रूप से आपको जब भी साक्षात्कार बोर्ड में आप कक्ष में एंटर करें तो परमिशन के साथ आपको एंट्री करनी है और वहां पर चेयर पर, जो सामने बोर्ड की गोलाकार चेयर है, वहां चेयर पर आपको बैठना है। सभी सदस्यों का अभिवादन करना है, नमस्कार करना है और उसके बाद एक सामान्य परिचर्चा शुरू होती है, जो सामान्य प्रक्रिया सभी interview में होती है, लेकिन यहाँ थोड़ा सा एक टीचिंग को लेकर थोड़ा सा अलग मामला है।
इसके बाद साक्षात्कार बोर्ड के द्वारा अभ्यर्थी को सामान्य करने के लिए, सहज महसूस कराने के लिए उससे बातचीत करना आरंभ किया जाता है। विशेष रूप से नाम पूछा जाता है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन पूछी जाती है। तो यहीं से आपकी, जैसे आप एंट्री करते हो वहीं से साक्षात्कार बोर्ड की निगाहें आपके ऊपर शुरू हो जाती हैं। सीसीटीवी कैमरे की तरह वो आपके पहनावे को, आपके चाल चलन को, आपकी बातचीत करने के तरीके को और आपके आँखों के माध्यम से जो कॉन्फिडेंस है, शारीरिक भाषा के माध्यम से जो कॉन्फिडेंस है और आवाज़ की जो बुलंदी है, उसके माध्यम से वह परीक्षण करना शुरू कर देता है। आयोग में अलग-अलग सदस्य होते हैं, इसलिए सब सदस्यों का अलग-अलग नजरिया होता है। आपको सबसे पहले जैसे ही वो एजुकेशन के बारे में आपसे बातचीत करना शुरू करते हैं तो आपको भी सहज होने के लिए अपनी आरंभिक शिक्षा, स्कूली शिक्षा के बारे में बताना है और स्कूली एजुकेशन का जो इंट्रोडक्शन है वह आपको उस विद्यालय के पूरे नाम, उसका पता और जिला और राज्य के साथ बताना है। केवल स्कूल का नाम बताने से उनको नहीं मालूम कि कौन सी स्कूल है, सरकारी है या प्राइवेट है, <clears throat> वह कौन से गांव में है, वह कौन सी तहसील में है, वह कौन से ज़िले में है, कौन से स्टेट में है। फुल इंट्रोडक्शन के साथ आप अपने स्कूल का नाम बताएंगे, अपना नाम बताएंगे, स्कूल का नाम बताएंगे। इसके बाद दूसरी स्टेप इसी का जो पार्ट है वो है महाविद्यालय शिक्षा, कॉलेज एजुकेशन के बारे में आपसे बातचीत की जाती है। आपके कॉलेज एजुकेशन में कौन से सब्जेक्ट रहे उनके बारे में भी बातचीत की जाती है। इसके बाद आती है पोस्ट ग्रेजुएशन, एम ए स्नातकोत्तर उच्च शिक्षा आपने कहाँ से की, विश्वविद्यालय का नाम, विश्वविद्यालय जिस शहर या जिले और राज्य में स्थित है उसका पूरा नाम आपको बताना है। इसके बाद जो पात्रता परीक्षा है उसके बारे में आपको बताना है। मान लीजिए स्टेट लेवल, आप अलग-अलग स्टेट से भी हो सकते हैं, पाँच सौ इकहत्तर लोगों को उत्तीर्ण किया गया है, तो उस स्टेट के जो स्टेट लेवल के एग्जाम अगर आपने क्वालिफाई की है तो उसके बारे में बताना है। नेट, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट के बारे में बताना है कब आपने उत्तीर्ण किया, और अगर जूनियर रिसर्च फेलोशिप अवार्डी आप हो तो जेआरएफ के बारे में भी बताना है। यदि आपने इसके बाद तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी के बारे में बताना है, सिविल सर्विसेज के अन्यथा जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके बारे में बताना है। यदि आपने शोध के संदर्भ में एमफिल वगैरह किया है तो एमफिल के बारे में उस डिजिटेशन को तैयार करना है, उसके बारे में आपको इंट्रोडक्शन देना होगा।
टॉपिक आपको याद होना चाहिए, और अगर आपने डॉक्टरेट कर रखी है तो पीएचडी का टाइटल आपको याद होना चाहिए, इसके साथ साथ उसका चैप्टराइजेशन क्या है, और उसके जो अगर आपने पीएचडी की है तो थोड़ा सा और ज़्यादा जो साक्षात्कार बोर्ड है वह आपसे इंटरेक्ट करेगा, तो उसमें आपके रिसर्च क्वेश्चन या हाइपोथेसिस क्या थी और आपने जो पीएचडी की है उससे समाज के लिए क्या रेलेवेंस है, क्या उसका फ़ायदा है, या ऐसा कौन सा इनोवेशन आपने इस रिसर्च के माध्यम से किया है जो समाज के लिए लाभदायक है, इसके बारे में भी आपको पूरी तैयारी करनी है। इसके अलावा और अन्य कोई उपलब्धियाँ हैं, आप किसी सरकारी जॉब में हो, स्कूल व्याख्याता हो या अन्य किसी सरकारी सेवा में हो तो सेवा के बारे में, और यदि आपने कुछ अन्य एकेडमिक दुनिया में कुछ अचीव किया है, कोई अवार्ड मिला है, प्रोजेक्ट किया है, उसके बारे में आप बता सकते हो। यह साक्षात्कार का पहला पार्ट है। तीन मुख्य पार्ट मैंने डिजाइन किए हैं, उसमें पहला पार्ट जनरल इंट्रोडक्शन है regarding academic background of the candidate. दूसरा महत्वपूर्ण कदम है विषय के कोई दो रुचिकर बिंदु तैयार किए जाएं। ये इस interview का इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। सिविल सर्विसेज में आपको बोर्ड पर पढ़ाने के लिए कभी नहीं कहा जाता, वो बैठा होता है, बैठा बैठा interview दे के वापस चला जाता। परंतु इस साक्षात्कार में आपको कुर्सी से उठना पड़ेगा और आपको उस ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड जो भी आयोग में उपलब्ध होगा उस बोर्ड के पास जाना है और उस बोर्ड पर आपको कोई ऐसा विषय पढ़ाना है। तो सामान्यतः विषय के बारे में कौन सा चयन करें, इंटरनेशनल रिलेशंस का चयन करें, अपना अपना जो भी सब्जेक्ट है, आईजीपी का तैयार करें, इंडियन थॉट क्या तैयार करें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिखा है अपनी पसंद के टॉपिक का चयन करें। दोस्तों, आपको कौन सा अपने सब्जेक्ट का, पॉलिटिकल साइंस का, हिस्ट्री का, जो भी है, तो राजनीति विज्ञान का कौन सा भाग है, पांच मुख्य शाखाएं हैं पॉलिटिकल साइंस की, उसमें से कौन सी ब्रांच आपको ज्यादा अच्छी लगती है। अच्छी लगने का मतलब केवल अच्छा लगना नहीं है, अच्छी लगने का मतलब है आपके पास उस टॉपिक से संबंधित क्लासिकल टेक्स्ट के माध्यम से नॉलेज होना चाहिए, उसकी अच्छी समझ होनी चाहिए और उसका सरल और बोधगम्य प्रस्तुतिकरण आपको आना चाहिए। तो कम से कम एक टॉपिक पर वो पूछते हैं, जनरली पूछा जाता है कि आपको कौन सा भाग पसंद है और उस पर पढ़ाने के लिए कहा जाता है। कई बार, कई बार साथियों ध्यान देने वाली बात है, उसके अलावा भी वो पूछ लेते हैं कि दूसरा कौन सा आपको, अगर हम ये कहें कि ये नहीं दूसरा आप टॉपिक पढ़ाइए, तो दूसरा कौन सा टॉपिक है, इसलिए कम से कम दो, अधिकतम तीन और कम से कम दो टॉपिक आपको तैयार करने हैं। उन टॉपिक को तैयार कैसे करोगे? पढ़ाए जाने वाले बिंदु की गहन एवं विश्लेषणात्मक तैयारी, डेप्थ नॉलेज होना चाहिए, उसका कोई भी पार्ट छूटे नहीं, और दूसरा उसकी एनालिटिकल अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर होनी चाहिए। ये केवल एबीसीडी वाली बात नहीं है। अगर आप प्लेटो की जस्टिस थ्योरी पढ़ाना चाहते हो तो वास्तव में आपको जस्टिस के सभी मायने पता होने चाहिए और प्लेटो की जो जस्टिस है उसका पूरा ज्ञान आपको होना चाहिए। अधूरा ज्ञान नहीं चलेगा। मान लीजिए आपने रोल्स का जस्टिस थ्योरी ले लिया और उसको आप खुद ही नहीं समझ पा रहे तो interview बोर्ड को कैसे पढ़ाओगे? तो यहाँ डेप्थ नॉलेज होना चाहिए और analytical understanding of the concerning topic आपके पास होना चाहिए। आप हिंदी और इंग्लिश जो भी कंफर्ट लैंग्वेज आपको लगे उसमें आप पढ़ा सकते हो, ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। बोर्ड पर पढ़ाते समय शिक्षण के आधारभूत नियमों का पालन करें। देखिए, ऐसे तो सबको लगता है कि कोई भी कुछ भी पढ़ा सकता है, परंतु ऐसा नहीं है। हर पाठ्यक्रम को, हर काम को करने का कुछ प्रशिक्षण होता है। उस कार्य करने को, जैसा आपने लोक प्रशासन पढ़ा होगा पॉलिटिकल साइंस में है, तो प्रशासन क्या है? प्रशासन का मतलब है कार्य करने की स्पेसिफिक टेक्निक, कौशल, रीति, दक्षता, और इसे ही प्रशासन कहते हैं। प्रे प्लस शासन से बना है। इसका मतलब काम तो सभी करते हैं, जैसे पेट सभी भरते हैं, लेकिन पेट भरने में, काम करने में सबका अलग-अलग तरीका होता है। तो बेस्ट से बेस्ट स्टाइल, शैली, पद्धति, रीति क्या हो सकती है, ऐसे ही शिक्षण की भी आधारभूत पद्धतियां होती हैं। सामान्य रूप से एसटीसी वगैरह, बीएड वगैरह, बीपीएड वगैरह ट्रेनिंग जो कौशल होते हैं, वहां ये उसका मुख्य हिस्सा होता है लेसन वगैरह देना। लेकिन उच्च शिक्षा में यहाँ पर आपने नेट पास की है, जो आपने पढ़ाई करके नेट उत्तीर्ण कर ली, लेकिन पढ़ाना आपको नहीं आता साथियों। इसके लिए आपको प्री ट्रेनिंग के रूप में काम करना होगा। आपको पहले अभ्यास करना होगा। आप बोर्ड पर कैसे खड़े होते हो, आप हाथों को किस तरह से एक्सप्लेनेशन करते हो, आप किस तरह से खड़े होकर बोर्ड पर लिखते हो और लिखने के बाद आप किस तरह से उसका एक्सप्लेन करते हो। तो अलग-अलग आपका तरीका है। आप डायग्राम बना सकते हैं, आरेख बना सकते हैं, आप टॉपिक लिख के उसको एरो लगा के समझा सकते हैं, लेकिन आपको हमेशा बोर्ड पर खड़े रहते समय ये ध्यान रखना है कि आपकी बैक साइड interview बोर्ड को नहीं दिखानी, दिखानी चाहिए। बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि आपको एंगल इस तरह से रखना है कि ऐसा नहीं हो कि आप बोर्ड की तरफ मुंह कर ले पूरा और पीछे से interview बोर्ड आपको देखे, ऐसा नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा एंगल आपको 60 से 70 डिग्री का एंगल रखना पड़ेगा, जिसमें आप टेढ़े होकर लिखते रहो ताकि बोर्ड पूरे को आप कवर भी नहीं करें और interview बोर्ड आपको साइड से देख पाए। ये टीचिंग का आधारभूत नियम है। इसके अलावा आपको ऐसा टॉपिक लेना है जो आपकी कंसेप्ट को क्लियर हो और आपको समझ हो पूरी, उसके बाद ही आपको एग्जैक्ट ऐसे ही पढ़ाना है जैसे कि पहली कक्षा में अध्यापक को पढ़ाना है। ये मानकर कि साक्षात्कार बोर्ड को आप पढ़ा रहे हो, लेकिन ये कभी नहीं मानना कि वो बहुत ज्ञानी हैं और इसलिए आप उनको पढ़ा नहीं सकते। आपको वो टॉपिक एग्जैक्ट ऐसे ही पढ़ाना है जैसे स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है। सरल से सरल तरीका होना चाहिए, और स्पष्ट रूप से कंसेप्ट को अभिव्यक्त करना है। तो बेसिकली क्योंकि आपको दो चार घंटे पढ़ाना नहीं है, लगभग 30 से 40 मिनट का interview होगा, तो 5 से 10 मिनट आपको मिलती हैं। तो आपको टॉपिक इसी तरह से तैयार करना है कि उस टॉपिक के सारे पक्ष भी आ जाएं और ब्रीफ में आप बताओ, लेकिन अवधारणा की पूरी समझ के साथ बताना है। ऐसे लगे कि जैसे आपने पढ़ाया, जो सामने interview बोर्ड है उसने बिल्कुल नहीं पढ़ा और वह भी उसको समझ जाए। इसका मतलब कम्युनिकेशन आपने पढ़ा होगा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, संप्रेषण इसको कहा जाता है। कम्युनिकेशन एक टू वे प्रोसेस होती है, दो द्विमार्गी प्रक्रिया होती है। जो आपने पढ़ाया वो श्रोता तक पहुंचा और श्रोता उसी अर्थ में उसको समझता है जिस अर्थ में आपने पढ़ाया, तो ये कम्युनिकेशन माना जाएगा, अन्यथा इसको संप्रेषण नहीं कहते। तो ये कम्युनिकेशन थ्योरी है, उसके हिसाब से आपको टीचिंग करानी है, सरल से सरल शब्दों में, स्पष्ट शब्दों में, कम शब्दों में, और राजनीति विज्ञान के टर्म का यूज करते हुए, राजनीति विज्ञान की जो टर्मिनोलॉजी है उसका प्रयोग करते हुए आपको पढ़ाना है। इसके लिए सबसे बेस्ट उपाय यही है कि आपको interview से पहले तक रोज या दो तीन दिन में एक घंटा, आधा घंटा, दस मिनट, बीस मिनट प्रैक्टिस करनी ही है। अगर आप पढ़ा रहे हैं किसी कॉलेज वगैरह में तो ठीक है, और अगर नहीं पढ़ा रहे हैं तो आपको प्रैक्टिस करनी है। साक्षात्कार से पूर्व आपको अभ्यास करना है। ये तो विशेष जो आपका 24 मार्क्स का interview होगा उसके आधे नंबर या आप मान लीजिए ये टीचिंग के हैं कि आप कैसे पढ़ाते हो। तीसरा महत्वपूर्ण स्टेप और तीसरा आप कह सकते हैं कि फार्मूला, जिसको सूत्र आप कह सकते हो, उसको कहते हैं कॉन्फिडेंस। देखिए साथियों, पांच सौ इकहत्तर लोगों को राजस्थान लोक सेवा आयोग ने राजनीति विज्ञान में उत्तीर्ण किया है। सभी में दस गुना पंद्रह गुना जो भी है, और सभी ये मान रहे हैं कि प्रतियोगी परीक्षा में उनको सफलता मिलेगी और मानना भी चाहिए। आत्मविश्वास, सबसे पहले अपने आप में आत्मविश्वास होना चाहिए। जो संस्था interview कंडक्ट करा रही है उसमें भी आपको विश्वास रखना होगा। बाजार में अनेक तरह की खबरें और अफवाहें चलती रहती हैं, हो सकता है कुछ सच्चाइयां और कुछ झूठी हो, आवश्यक जरूरी नहीं है, परंतु आपको ऐसी किसी भी सूचना से भ्रमित नहीं होना। आपको अपने ऊपर पूरा विश्वास करके, आराध्य देव में विश्वास करके आपको तैयारी करनी है, कॉन्फिडेंस बरकरार रखना है। इसलिए अब ये जो साक्षात्कार प्रक्रिया है जिसमें 200 मार्क्स में से आपने जो भी प्राप्त की, 80, पिचासी, 100, 150 जो भी है, इसके बाद आपकी ये परीक्षा कॉन्फिडेंस की है, नॉलेज की नहीं है। एक तो टीचिंग की है तो टीचिंग में थोड़ा नॉलेज आपका देखा जाएगा, या कॉन्फिडेंस है, कैसे पढ़ा रहे हो, कैसे खड़े हो, कैसे बातचीत कर रहे हो, कैसे शब्दों का प्रयोग कर रहे हो, हंसमुख स्वभाव है, गुस्से में हो, बोलना नहीं आ रहा, या जो भी अलग-अलग तरीके से। सबसे पहला है कि आपको interview बोर्ड को कभी भी गुमराह नहीं करना है।
हो सकता है कि वो प्रश्न interview बोर्ड के व्यक्तियों को आए या नहीं आए, परंतु आपको हमेशा ये मानना है कि उनको आता है और इसलिए आपको जो आता है वो तो बताना है और जो नहीं आता वो नहीं बताना है। सबसे ध्यान देने वाली बात है। अब यदि किसी प्रश्न का जवाब नहीं आता तो कॉन्फिडेंस खोना नहीं है। जवाब नहीं आना कभी भी साक्षात्कार में कम अंकों का असफलता का आधार नहीं है। जवाब नहीं आने पर आपका जो व्यवहार परिवर्तित होता है, जो आत्मविश्वास डगमगाता है, वह आपकी असफलता का कारण बनता है। इसलिए यदि जवाब नहीं आ रहा है तो प्रश्न का जवाब नहीं आने पर स्पष्ट रूप से सहजता के साथ मना करना है। सॉरी सर, मुझे इस बारे में नहीं पता है। इसके बाद interview बोर्ड आपसे दूसरा प्रश्न पूछता है, तो हो सकता है आपको काफी प्रश्न नहीं आए, नहीं आए, कोई उसमें घबराना नहीं है, आप साफ-साफ मना कर सकते हो कि माफ कीजिए मुझे महोदय इस प्रश्न का जवाब नहीं आता है। सहजता के साथ घबराना नहीं। शिक्षण का ध्येय, इसके अलावा आपसे कॉन्फिडेंस में ये भी कि टीचिंग में आप क्यों आना चाहते हो, टीचिंग इस आजीविका को क्यों चुनना चाहते हो, या इसके नकारात्मक सकारात्मक पक्ष आपसे पूछे जा सकते हैं। और अंतिम तीसरी स्टेप का भाग है दोस्तों, साक्षात्कार बोर्ड का धन्यवाद ज्ञापित करें। जब आपका interview खत्म हो जाए और आपको कहे आप जा सकते हो, thank you so much, तो आपको सभी को thank you so much कह के वहां से निकलना है। और निकलते समय ऐसे हड़बड़ाहट में नहीं निकलना कि जैसे वहां से ट्रेन छूट रही है, ऐसे नहीं, आराम से आपको वहां से अभिवादन करके निकलना है। सभी प्रतिभागियों को मेरी तरफ से अग्रिम शुभकामनाएं हैं। और यदि फिर भी आपको इसमें कुछ और जानकारी चाहिए, कुछ और कुछ पूछना हो आपको, तो आप मुझे मेरे doctor K C Samota YouTube channel पर कमेंट कर सकते हैं। आप जैसे मेरे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करेंगे मैं और वीडियो आपके लिए बना सकता हूं। उम्मीद है शायद ये है मेरा व्याख्यान आपकी साक्षात्कार प्रक्रिया में एक निर्णायक और महत्वपूर्ण कदम होगा। धन्यवाद।